नमस्कार दोस्तों, astrobelief astrology में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक दुबे। दोस्तों आज बात करूंगा, आपको पता ही होगा काफ़ी ज़्यादा ट्रोल हो रहा है कि जो कि dhruvrathee जी ने कुछ कमेंट किया है astrology, होल astrology को लेके। यहाँ पे मैं आपका हाईलाइट, मेरा जो मेन मुद्दा है कि आ, उन्होंने एस्ट्रोलॉजर को नहीं कहा, उन्होंने क्या किया कि बाबा, न्यूमरोलॉजी, astrology सब मिक्स कर दिया और सबको एक, बोलते हैं ना कि एक, एक ही ब्रांच के अंदर डाल के, और उन्होंने बहुत अच्छे से अपनी एक स्क्रिप्टेड वीडियो बना दी, जो कि उन्होंने शायद से चार पांच वीडियोस देखी और उसमें से कुछ क्लिप्स जो उनके काम के थे, जो उनको लगा कि ये मेरे वीडियो के रिलेवेंट है, तो वो उन्होंने निकाले और उसको पेस्ट करके कुछ अच्छा सा एक पेस्टेड मटेरियल बना दिया अपने चैनल के लिए, जो कि लोगों को काफ़ी मज़ा आया। एंटरटेनमेंट के लिए काफ़ी अच्छा था, मैं भी कहूँगा एंटरटेनमेंट के लिए बहुत अच्छा वीडियो बनाया था उन्होंने। बट वो जो साबित करना चाह रहे थे कहीं ना कहीं कि साइंस बहुत आगे बढ़ चुका है और ये जो चीज़ें हैं फूल करने के लिए है, astrology जो है लोगों को बेवकूफ़ बना रही है। तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहले उनका कहने का मतलब ये है कि उन्होंने एक एग्जाम्पल दिया कि आजकल के जो बाबा हैं वो, वो पहले से ही आ, उनका कोई ड्राइवर होता है या फिर कोई उनको उस मतलब लोगों को फॉलो करता है और वो बाबा को बता देता है उसके बारे में, फिर बाबा जी उसके बारे में उसको वही प्रेडिक्शन दे देते हैं। तो आपको बता दूं, आप शायद पता नहीं किस दुनिया में जी रहे हैं, I don't know. आज के डेट में अभी तक जितने मैंने कंसल्टेशन किए that will be all mostly 95% मैं कहूँगा सारे के सारे online consultation, on call consultation होते हैं। कोई हमें ड्राइवर नहीं आके बताता है, कोई नौकर आके किसी का नहीं बताता है। और ये भी मैं कबूलता हूँ कि अगर मैंने अभी तक हज़ार अप्रॉक्सीमेटली थाउजेंड चार्ट अगर मैंने कंसल्ट की है, उसमें से करीबन पचास साठ चार्ट में तो मैं भी फेल हुआ हूँ कि मुझे नहीं प्रेडिक्ट कर पाया हूँ मैं, ये तो मैं भी एक्सेप्ट करता हूँ। बट इसका मतलब ये नहीं कि astrology गलत है, एस्ट्रोलॉजर गलत हो सकता है, astrology गलत मैं नहीं मानता हूँ। आपका कहने का अर्थ कुछ ऐसा हो गया ना कि, कि ट्रैफिक पुलिस वाले हैं वो बेईमानी करते हैं या फिर वो कहीं ना कहीं ब्राइब लेते हैं और छोड़ देते हैं, तो ये पूरा सिस्टम करप्टेड है, तो पुलिस को हटा ही देना चाहिए, ट्रैफिक पुलिस को हटा ही दो। आपका कहने का मतलब है कि कोरोना के टाइम पे जब मेडिकल साइंस के पास कोई ऑप्शन नहीं था, वैक्सीन बनने की परेशानी हो रही थी, तो हमें क्या करना चाहिए था, because हमारे पास ऑप्शन था नहीं, हम उस वायरस से लड़ नहीं सकते, तो हमें हाथ पे हाथ धर के बैठ जाना चाहिए था, हमें जो है मेडिकल साइंस को बंद कर देना चाहिए था।
यानी कि जहाँ पे हम अनसक्सेसफुल होते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल आज भी कई ऐसे रोग हैं, कैंसर एक मैं नाम ले रहा हूँ, कैंसर जैसा रोग है, और भी कई सारे ऐसे डिजीज़ हैं जिसका साइंस अभी तक सॉल्यूशन निकाल के नहीं ला पाया कोई फाइनल। तो क्या करना चाहिए, मेडिकल साइंस को वहाँ पे रोक देना चाहिए रिसर्च, या बंद कर देना चाहिए, या वो ब्रांच ही ख़त्म कर देनी चाहिए कि नहीं भाई इस पर रिसर्च ही नहीं करना, क्योंकि इसका तो इलाज मिल नहीं रहा, हमको बहुत साल से ढूंढ रहे हैं और कई बार तो कई बार तो फेलियर हो गया है। बीच में आ, कई सारी एरोप्लेन्स जो हैं वो एक तरह से क्रैश हुई हैं, तो क्या करें, एरोप्लेन की कंपनियां बंद कर दें हम, क्योंकि ये तो क्रैश हो सकती हैं, कोई भरोसा थोड़ी है। जहाँ पे भरोसा नहीं है वहाँ पे चीज़ें बंद करने बोल रहे हो आप, सीधा आप सीधा नॉलेज को ही गलत बता दे रहे हो, आप एक पर्टिकुलर फील्ड को ही गलत बता रहे हो, आप कह रहे हो कि Astrology ही गलत है। आपकी बात, आपने क्या, बाबा, आप जिस बाबा का एग्जाम्पल दे रहे थे, क्या आपने कंफर्म किया कि वो बाबा ने जो भी कहा है वो Astrology को, Astrology के बेसिस पे कहा है? और आप कहते हो कि साइंस, साइंस को आप प्रमोट करके आप इस चीज़ों को दबाने की कोशिश कर रहे हो, तो भाई Astrology भी एक साइंस है। आपको मैं कुछ एग्जाम्पल देना चाहता हूँ, कुछ किताबें हैं जो कि साइंस बैकग्राउंड से वेल एजुकेटेड लोगों ने लिखी हुई है और उनकी किताबें हम पढ़ते हैं। आपको बता देता हूँ, ये आप पढ़ सकते हैं, ये किताब मैं आपके सामने रख रहा हूँ। विनय आदित्य जी हैं, बीटेक फ्रॉम आईआईटी कानपुर। आप मुझे बताइए, ये साइंस के स्टूडेंट नहीं है, ये किताब आप देख लीजिएगा, ये प्रैक्टिकल अष्टक वर्गा, विनय आदित्य नाम है। अब आप मुझे बताइए कि क्या इनको Astrology जब ये पढ़ रहे थे, ये साइंस के स्टूडेंट थे, इनको इतनी अक्ल नहीं है कि Astrology अगर ख़राब साइंस होती है, Astrology में कुछ होता नहीं, तो ये साइंस के स्टूडेंट थे, आप साइंस को मानते हैं, ये साइंस को मानने वाला नहीं थे। आप ये किताब है द ग्रेटनेस ऑफ सैटर्न, किसने लिखा है? रॉबर्ट ई बोदा ने। आप इनके बारे में पढ़ लीजिएगा। ये इनके पास अकेला लाइसेंस है आयुर्वेदिक का, आयुर्वेद का, आयुर्वेदिक इंस्टीट्यूट चलाने का इनके पास एक अकेला लाइसेंस है। ये फैक-, उस फैकल्टी के मेंबर हैं आयुर्वेदिक इंस्टीट्यूट। ये भी साइंस के स्टूडेंट हैं। उसके बाद मैं आपको बता दूं, ये काफ़ी प्रचलित किताब है, अगर आप इसके बारे में नहीं जानते होंगे, वास्तु चिंतामणि, आर्यभूषण शुक्ला जी ने लिखी है, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर है ये, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर। सो एक आईएएस ऑफिसर को नहीं पता है कि किस नॉलेज को ग्रहण करना चाहिए और किस नॉलेज को ग्रहण नहीं करना चाहिए।
ये बहुत ही वेल एजुकेटेड, शायद dhruvrathee जी से ज़्यादा ही पढ़े लिखे लोग हैं ये लोग, जो कि कुछ आईएएस हैं, कुछ इंजीनियर्स हैं, जिन्होंने किताबें लिखी हैं astrology पे। ये किताब द आर्ट ऑफ मैचिंग, विवाह के लिए कैसे मैच करना चाहिए, आर्ट ऑफ मैचिंग, ये बुक है, गायत्री देवी वासुदेव ने लिखा है। अब गायत्री देवी वासुदेव कौन है? डॉक्टर बीवी रमन, ध्यान से सुनिएगा, डॉक्टर, डॉक्टर बीवी रमन और मिस राजेश्वरी रमन इनके माता पिता हैं। उन्होंने अपने माता पिता को ये बुक जो है उनके लिए लिखी है, उनको कंप्लीटली डिवोटेड की है। Gayatri Devi Vasudev, the art of matching charts. So ये भी काफ़ी प्रचलित बुक है। इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशंस, astrology के करीब साढ़े तीन सौ कॉम्बिनेशंस योग इस बुक में है। डॉक्टर बीवी रमन जी की बुक है ये। ऐसे सैकड़ों एग्जाम्पल, सैकड़ों राइटर्स हैं जो डॉक्टर हैं, इंजीनियर्स हैं, आईएएस ऑफिसर्स हैं। आई थिंक dhruvrathee जी इस चीज़ को तो समझ सकते होंगे कि ये जो लोग हैं काफ़ी पढ़े लिखे हैं और इन्हें इतना तो पता ही होगा कि किस नॉलेज पे बिलीव कर रखना चाहिए और किस नॉलेज पे बिलीव नहीं रखना चाहिए। आपने जो भद्दा सा मजाक किया ना astrology के नाम पे, आई थिंक वो बिल्कुल भी सही नहीं है और इसको कहीं से भी अप्रिशिएट नहीं, नहीं किया जा सकता, क्योंकि आप अब किसी एस्ट्रोलॉजर या बाबा को कुछ कहते हैं ना तो टोटली अग्री, ये सब जो है ये सब फ्रॉड्स हो रहे हैं। और आपको ये भी बोल दूं, astrology ही एक ऐसा फील्ड नहीं है जहाँ पे फ्रॉड हो रहा है। फ्रॉड तो आप सुबह निकलते हैं, मैंने जैसे एग्जाम्पल दिया ट्रैफिक हवलदार से लेके एक टॉप लेवल के ऑफिसर तक के पूरे साइकिल में हर जगह है फ्रॉड होता है। आप मेडिसिन में फ्रॉड है, अभी जब आप वैक्सीनेशंस आई थी उसमें भी फ्रॉड हुआ था कोरोना की। तो फ्रॉड कहाँ पे नहीं है, लूटा कहाँ पे नहीं जा रहा, लूटा तो सभी जगह जा रहा है। आपको पता करना है कि आप किस जगह सही आदमी के पास जा रहे हैं कि नहीं, सही जगह पे आप पहुंच रहे हैं कि नहीं, सही, सही जगह और सही वजह के साथ पहुंच रहे हैं कि नहीं। क्योंकि astrology को तो लोगों ने ऐसा बना दिया कि प्रिडिक्शन करिए। Astrology प्रिडिक्शन करने के लिए नहीं है सिर्फ। Astrology जो है, मैंने ये पहले भी एक वीडियो में बताया है, astrology जीने का सब्जेक्ट है जिसको जिया जा सकता है, जिसको जीने, जब आप जियोगे ना astrology, astrology अगर आपको सच में फील करना है कि what is astrology, power of astrology, पहले astrology को सीखिए। Astrology is a very deep science. पूरा एक इंसान अपने पूरे जीवन में भी इसको खत्म नहीं कर पाया है। इतने बड़े-बड़े लोगों का मैंने आपको नाम बताया, किसी ने नहीं कहा कि I am a complete astrologer. सभी के ये कथन है कि ऐसे चार्ट्स आते हैं जिसमें हम भी फेल हो जाते हैं, हम भी नहीं प्रेडिक्ट कर पाते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि जो एस्ट्रोलॉजर्स टीवी पे बैठ के कमर्शलाइज्ड करके रखे हैं astrology को, या फिर आप कुछ ऐसे छोटे से क्लिप जो है कि, अ, आपका सब अच्छा होगा, ये, ये ऐसे छोटे-छोटे आप यूजलेस क्लिप्स लगा के आप लोगों को गुमराह करें, इसका बिल्कुल ये मतलब नहीं है। आप किसी चीज़ के अंदर कुछ मिस्टेक है, कुछ कमियां हैं तो ज़रूर बताइए। और आपकी वीडियो करोड़ों लोग देख रहे हैं आज के डेट में, तो आपको वो इन्फॉर्मेशन नहीं देना चाहिए जो कि मिसलीडेड है, जिसमें आपको क्लियरिटी नहीं है। सबसे इंपॉर्टेंट, आपको क्लियरिटी नहीं है। आपने, आप वेस्टर्न Astrology का एग्जाम्पल दे रहे हो, सन साइन का एग्जाम्पल दे रहे हो, आपको ये भी नहीं पता कि इंडिया में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो होता है वो होता है लग्न और मून साइन का, एसेंडेंट एंड मून साइन का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। और उसकी इंपॉर्टेंस क्या है आपको वो भी नहीं पता। आपको ट्वेल्व हाउसेस के बारे में अगर नहीं पता है कि बारह हाउसेस का क्या संबंध है, सिग्निफिकेटर्स का क्या संबंध है, हर प्लैनेट का एक विशेष तत्व से इंसान के क्या संबंध है। Astrology के बिना ना ही वास्तु का कोई बेस हो सकता है, ना ही किसी न्यूमरोलॉजी का बेस होता है। और आपने तो न्यूमरोलॉजी को मिक्स कर दिया, न्यूमरोलॉजी भी मिक्स कर दिया Astrology के साथ, सब एक ही एक ही पुड़िया में बांध के आपने दिखा दिया कि Astrology गलत है। यार थोड़ी सी स्टडी कर लेना चाहिए था। देखिए इतने आ, हो सकता है कि इंसान, कहते हैं ना कि इंसान जब आ, जब उस जब ज़्यादा ताकतवर हो जाता है तभी इंसान भूल जाता है कि एक्चुअली इसको क्या करना चाहिए क्या नहीं। तो I think इतने ज़्यादा फॉलोअर्स हो गए तो आई थिंक आपको लग रहा है कि आप कुछ भी बोल देंगे, अंधे अंधे फ़ैन हैं, फिर तो ज़्यादा फ़र्क नहीं है, क्योंकि आप ही वो इंसान हैं जो जब टीवी में पॉलिटिकल डिबेट्स होती हैं तो आप उसको क्रिटिसाइज़ करते हैं, और आप जब ये एस्ट्रोलॉजर का आपने देखा तो उसको आपने कट पेस्ट करके आपके वीडियो में दिखा दिया कि देखो एस्ट्रोलॉजर ऐसा बोल रहा है, ऐसा हुआ नहीं। अरे यार ये सब कमर्शलाइज चीज़ें हैं, just just name and fame के लिए लोग कर रहे हैं, ये तो आपको भी समझ में आ रहा है। तो आप यहाँ पे दो तरह से गेम क्यों खेल रहे हैं, आपको भी ये सोचना चाहिए। जब आप पॉलिटिकल वे में आपका व्यू ऐसा है तो तो आपको कैसे लग गया कि न्यूज़ चैनल पे जो उन्होंने जो भी दस दस बारह एस्ट्रोलॉजर को बिठा के प्रेडिक्शन लेने की कोशिश की है वो बहुत सही होगी। और Astrology का मतलब प्रेडिक्शन नहीं होता है, Astrology का मतलब होता है आप आपके जीवन में सही चीज़ों को चूज़ कर पाएँ। और आप कहते हो, आपने बहुत बहुत ही घटिया एग्जाम्पल दिया वो कि आ, अच्छा एक्टर बनने के लिए एक्टिंग अच्छे से आनी चाहिए। तो आपको क्या लगता है जो अनसक्सेसफुल एक्टर थे, यानी कि आज हम नवाजुद्दीन सिद्दीकी को जानने लगे, नवाजुद्दीन सिद्दीकी कितने टाइम से बॉलीवुड इंडस्ट्री में थे, कितने पुरा कितने बहुत पुरानी पिक्चरों में भी आपने देखा होगा, आप पहचानेंगे भी नहीं उनको, वो उस तरह से उनका आप लुक था। तो क्या उनको एक्टिंग नहीं आती थी तभी? या फिर आज भी मैं कहूँ नवाजुद्दीन सिद्दीकी क्या शाहरुख खान से ज़्यादा सक्सेसफुल है? बट मैं इतना मानता हूँ नवाजुद्दीन सिद्दीकी का जो एक्टिंग का लेवल है या फिर पंकज त्रिपाठी का जो एक्टिंग का लेवल है वो अप्रॉक्सीमेटली शाहरुख खान से कम नहीं है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि किस कोई इंसान किसी फील्ड में अच्छा है तो उसको सक्सेस भी उतनी ही मिलेगी। यही तो यही तो डेस्टिनी है, यहीं पे तो मार खाते हैं हम। हर एक की ज़िंदगी में डेस्टिनी का और कर्मा अलग तरीके से काम करता है। हो सकता है किसी की ज़िंदगी में जो बहुत कॉन्फिडेंट है, बहुत ज़िद्दी है अपने काम को लेके। फॉर एग्जाम्पल मैं बहुत अच्छा एग्जाम्पल दूंगा एलन मस्क का।
एलन मस्क के लाइफ को देखिए आप, बहुत ही ज़िद्दी आदमी है, बहुत ही ज़बरदस्त विल पावर है उसकी, डेडिकेशन ज़बरदस्त है उसकी। वो ऐसा आदमी है तो वो एक बार कहे मैं Astrology को नहीं मतलब, फिर भी, फिर भी आप देखेंगे ऐसे लोग भी जो होते हैं, इनके केस में ऐसा नहीं कि उन्होंने जो किया, कितने फेलियर्स हैं एलॉन मस्क की लाइफ में, कितने फेलियर्स हुए हैं, फेलियर्स के बाद भी उसने उसको ओवरकम किया है। और बहुत से लोग हैं एक ट्राई में बहुत अच्छा बिजनेस खड़ा कर दिया, बहुत अच्छा सक्सेस मिल गया। मुकेश अंबानी को देखिए, अनिल अंबानी को देखिए, दोनों एक ही ब्रांच से आए हैं, वही डिवीजन था, वही पैसा था, आइडियाज अलग-अलग थे लोगों के, उनकी अप्रोच अलग-अलग थी। सही टाइम पे सही चीज़ को कहते हैं ना, समय रहते सही समय पे सही ज्ञान अगर इंसान को मिल जाए तो आदमी सक्सेसफुल हो जाता है। और ये सही समय पे सही ज्ञान, यही होता है प्लैनेट्स का खेल, यही होता है डेस्टिनी, यही, यहीं पे Astrology काम करती है कि सही समय पे सही व्यक्ति मिलना, सही समय पे सही ज्ञान मिलना, ये बड़े भाग्य की बात होती है, ये बड़े लक की बात होती है। इसी को बोलते हैं भाग्य सपोर्ट करता है आपका, लक आपका सपोर्ट करता है। आप 10 चार्ट लेके आइए जिनमें विवाह खराब है, मैं आपको दिखाता हूँ सेवेंथ हाउस एफ्लिक्टेड है या तो जुपिटर एफ्लिक्टेड है, वीनस एफ्लिक्टेड है, मेल चार्ट है, तो आप लेके आइए, मैं आपको शो करता हूँ, प्रैक्टिकली शो करूंगा, आप आ जाइए। लेकिन ऐसे worthless कमेंट मत करिए। I think worthless comment करके आप लोगों को जस्ट एक यूजलेस स्टेटमेंट दे दिया। Astrology काम नहीं करती है क्योंकि आपने 4-5 सनसाइन देख लिया और 3-4 क्लिप आपने निकाल लिए, वीडियो मटेरियल आपका बन गया, तो आपके लिए काम नहीं करती है। ये कोई तरीका नहीं हुआ, ये कोई अप्रोच नहीं है किसी भी चीज़ को, किसी भी चीज़ को ट्रीट करने का, किसी भी चीज़ की अच्छाई या बुराई बताने का, ये तरीका बिल्कुल गलत है। आपको एक गहरी स्टडी ज़रूर करनी चाहिए थी। अगर मेहनत करने से हमेशा सक्सेस मिलता तो हर इंसान अपने लेवल पे बेस्ट करता है। 10 में से 5 ऐसे लोग होते हैं एटलीस्ट जो अपने लेवल पे बेस्ट अपना काम करते हैं, मेहनत करते हैं, लेकिन वो 5 के 5 सक्सेस नहीं हो पाते हैं। अब आप उनके बारे में क्या कहेंगे I don't know. कहते हैं ना कि इंसान को सक्सेस मिल जाती है तो वो भूल जाता है। अब आप कहते हो कि इनके पास, एस्ट्रोलॉजर के पास लोग परेशान लोग जाते हैं, आप मुझे बताइए वकील के पास भी तो परेशान लोग जाते हैं, डॉक्टर के पास बीमार लोग जाते हैं, तो इसका मतलब क्या है? ये तो कोई तुक नहीं हुआ ना कि जज करने का कि एस्ट्रोलॉजर के पास इंसान परेशान होता है तभी जाए। तो मैं कहूँगा dhruvrathee जी आपको कभी ना जाना पड़े, मैं तो कहता हूँ। आपने भी शादी की तो शायद हो सकता है आपको सर्टिफिकेशन के लिए किसी एडवोकेट के पास जाना पड़ा हो, तो एडवोकेट तो फिर लूट रहा है आपको, आपके हिसाब से, मतलब आपकी, आपकी गणना के हिसाब से बता रहा हूँ मैं।
क्योंकि परेशान लोग जाते हैं एस्ट्रोलॉजर के पास जिनके पास कॉन्फिडेंट नहीं है। ये जितने लोग थे जो साइंस पढ़ के बुक लिख चुके हैं, आईएएस ऑफिसर रह चुके हैं, ये सब कमज़ोर लोग हैं नहीं, ये सब तो बड़े कमज़ोर हैं दिल के। आप बड़े मजबूत हो क्योंकि आपके पास दस ऑलमोस्ट टेन मिलियन होने वाले, एक करोड़ लोग आपको फॉलो कर रहे हैं। ये लोग कमज़ोर हैं क्योंकि आप एक यूट्यूबर हो तो आप एक बहुत मजबूत इंसान हो, आप ये साबित करना चाहते हो, यानी कि आपके पास फेम है तो आप कुछ भी बोल दो। थोड़ी सी स्टडी करके आप करिएगा, थोड़ी सी स्टडी करके आप ये जो चीज़ें कर रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, मैं ऐसा नहीं कर रहा हूँ। आपके बहुत कई सारे वीडियोस मैंने खुद देखे हैं, दैट इज़ वेरी गुड, बहुत चीज़ें आपने काफ़ी डीप एक्सप्लेन की, लेकिन आप आपने जब इस टॉपिक को इस तरह से इतने ब्रॉड टॉपिक को आपने ये पंद्रह मिनट के वीडियो में ऐसे कुछ भी तुक्का मार के फेंक दिया, तो ये ऐसा लग रहा है कि आपकी जो पिछली वीडियोस थे अब उस पर कितना मुझे ट्रस्ट करना चाहिए था, कहीं मैं मिस्टेक तो नहीं कर गया आपके ऊपर, ये सवाल उठ रहा है अब आपके ऊपर। आई होप आप इसके बारे में इसका रिप्लाई ज़रूर देंगे, बाकी देखते हैं। दोस्तों ये था एक मेरा एक reply dhruv rathee जी को। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।